Good morning all the students of class 7th. My dear students, I am teaching all of you your lesson number 5, The Will to Live. बच्चों, मैंने तुम लोगों को the will to live, जीने की इच्छा के बारे में हमने कुछ बताया था। इसमें घायल पक्षी की कहानी है जो घायल होने के बावजूद भी जीने की इच्छा रखता है, और मैंने इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताया था। और अब जो इसका शेष भाग है, अब हम उसको पढ़ाने जा रहे हैं, वो देखेंगे। The crested serpent eagle no less. The crested serpent eagle no less. रंग बिरंगे जो पंखे थी ईगल का अब न के बराबर था। The last time I had seen one in the area was 3 or 4 years earlier. अंतिम समय में जो मैंने देखा था एक एरिया में 3 या 4 वर्ष पहले। As it flew over the ridge about a mile away. जब यह उड़ा था मीलों रिज के ऊपर। But this one was badly damaged. लेकिन यह एक जो था वह पूरी तरह से डैमेज्ड हो गया था, नुकसान हो गया था। वन लेग डैंगलेड यूजलेसली, एक पैर बेकार में डैंगलेड हो गया था, झूल रहा था। टॉर्न एंड ब्लीडिंग, फटा हुआ था और खून बह रहा था। Barely attached to the body, जो बहुत मुश्किल से शरीर से जुड़ा हुआ था। A wing appeared to be broken and the monkey monkeys had pulled out all its tail feathers that now lay scattered all over the driveway. A wing appeared to be broken. एक पंख टूटा हुआ मालूम हुआ और बंदर ने इसके पंख की पूंछों को खींचा था जो कि अब रास्ते पर छितराए हुए थे। I threw a sack over it. मैंने इसके ऊपर एक थैला फेंक दिया। And bundled it into a cardboard box, और मैंने इसको एक कार्डबोर्ड बॉक्स में रख दिया। While the monkeys lined up on the wall and made threatening noise, जबकि बंदर लोग दीवार के पास खड़े थे और धमकी भरे आवाज़ दे रहे थे। Then I called up a friend who turned up promptly. तब मैंने अपने एक दोस्त को बुलाया जो तुरंत मुड़ा। And they took the eagle off to the bird hospital at Chandni Chowk. और वे लोग ईगल को चांदनी चौक के पक्षी के हॉस्पिटल में ले गए। वहाँ जाने के बाद क्या हुआ? The leg was set, पैर को स्थापित कर दिया गया। The wing found to be unbroken, पंख बिना टूटा हुआ पाया गया। And the eagle was discharged after treatment because it was a non vegetarian. और इलाज के बाद इसको डिस्चार्ज कर दिया गया क्योंकि यह नॉन वेजिटेरियन था। But four days later it died. लेकिन दुर्भाग्य से चार दिन के बाद वह मर गया। Implacable and fighting till the last. बहुत कठिन परिस्थिति में और अंतिम क्षण तक लड़ता रहा और वह पुनः लास्ट में चार दिन के बाद वह ईगल मर गया। ए फ्यू वीक्स लेटर, कुछ सप्ताह के बाद, ए फ्यू वीक लेटर, कुछ सप्ताह के बाद, एट ब्रेकफास्ट, नाश्ता के समय, my domestic help informed me that another big brown bird had crashed near her room. उसने मुझे सूचित किया कि दूसरा बड़ा भूरा पक्षी उनके कमरे के सामने रात्रि में क्रैश कर गया है, चूर हो गया है। And now lay in the another cardboard box waiting my kind attention. और वह दूसरा कार्डबोर्ड में पड़ा हुआ है मेरा इंतज़ार करते हुए। Not again I thought. मैंने सोचा कि नहीं, अब मुझे मदद नहीं करना चाहिए। Why must dying raptors keep crashing on my doorstep. क्यों मेरे ही दरवाजे पर ये लोग क्रैशिंग हो रहे हैं। Later I learn that this was considered to be an ill omen. बाद में मुझे मालूम हुआ, बाद में मैं जाना कि यह एक इल ओमेन के कारण हो रहा है, बुरा जो है असगुन के कारण हो रहा है। But this one was no eagle. लेकिन यह जो था कोई ईगल नहीं था। It was young and very handsome Pariah kite. यह जो था यह एक युवा और बहुत सुंदर परीह काइट था। That appeared to be completely uninjured, जो कि मालूम हुआ पूरी तरह से बिना घायल हुए। मैंने देखा कि यह जो पक्षी है घायल नहीं है। Except that when I removed it from the box, इसके सिवाय जब मैं उसे बक्सा से हटाया। It sort of died in my hands. It sort of died, और शीघ्र ही वह मेरे हाथ में मर गया। Its head drooped and hung limply. उसका सिर जो है अचानक झुक गया और टंग गया। Its leg curled up one against the other. इसके पैर जो है एक दूसरे से घुंघराला जैसा हो गए। Its eyes stared out unseeingly and glazed over. इसकी आँखें टकटकी लगा करके देखी। A dead bird if there was one. एक मरा हुआ पक्षी अगर कोई था। Oh well, I thought that was that. अच्छा, मैंने सोचा वह वह था। बट not quite, लेकिन शांति नहीं। Something niggled at the back of my mind. कुछ चीज़ मेरे दिमाग में चुनौती दिया। There was no reason for this bird to be dead. इस पक्षी को मरने का कोई कारण नहीं था, पता नहीं कैसे मर गया। As far as I could tell it had no external injury. जहाँ तक मैं कह सकता था तो इसका कोई बाहरी क्षेत्र से यह घायल नहीं था। And its gold tipped chocolate plumage was immaculate. और इसका सुनहला जो चॉकलेट रंग का पंख था वह सुंदर था। It was not panting, वह हाँफ नहीं रहा था। एग्ज़ॉस्टेड, थका नहीं था और नहीं तनावपूर्ण था। It was in fact in mint condition. यह सचमुच में एक अनुमान की स्थिति में था। I felt it lying corpse like on the lawn and retreated to a spot from where I could keep an eye on it. और मैं पीछे हटा देखने के लिए, from where I could keep an one an eye on it, जहाँ पर कि मैं एक दृष्टि रख सकता था। After a few minutes my dead bird suddenly came to life. और कुछ मिनट के बाद ही मेरा मरा हुआ पक्षी जीवित हो गया। It righted itself, यह स्वयं खुद ठीक कर लिया। एंड लुक्ड अराउंड फर्टिवली, और चारों तरफ गुप्त रूप से देखा। And I was right about it being in top physical shape, और मैं सही था उसके बारे में एक उच्च कोटि के शारीरिक आकार में। विथ हेड हेल्ड हाई, सिर को ऊँचा उठाए, एंड कैरिज प्राउड, और शान के साथ उसको ले जाते हुए। It sauntered off toward the bottom of the garden edge, यह सॉन्टरेड ऑफ हो गया गार्डन के किनारे के तल में। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज का कार्यक्रम समाप्त करता हूँ और पुनः मैं मिलूँगा कुछ खास चीज़ों के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दें। Thank you.